नमस्क्राइब दोस्तों Tech Home Tips में आपका स्वागत है आज आपके लिए लाई हूँ चौको पीनेट बटर की बहुत ही आसान रेसिपी बहुत आसानी से होम मेड चौको पीनेट बटर बनाएंगे वो भी कुछी मिन्टों में यानि एक से दो मिनट के अंदर तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यह सिंपल बहुत आसान बच्चों का तो फेवरेट है ग्रेट, ड्रोडी, पराथा किसी भी चीज में स्प्रेट करके दे दीजे और बस उने तो मज़ा आ जाएगा और सबसे चीबात है दोस्तों घर में बना रहे हैं बिल्कुल बेसिक इंग्रीडियन्स के साथ बहुत सारे वेरियेशन कह सकते हैं आप इसको बनाते समय इसमें मैं आपको पीनट बटर साथ में चौको पीनट बटर दोनों ही बनाना बताऊंगी क्योंकि प्रोसेस लगभग सेम ही है और आपको बनाने में बहुत मज़ा आएगा क्योंकि बहुत ही कम दोस्तों कुछ ही मिन्टों का समय लगएगा और सारा का सारा प्रोसेस होके त्यार हो जाएगा तो यहाँ पर देखे मैंने मूंफली ली है यानि की पीनट मैं यहाँ पर देखे मैं यहाँ पर देखे मैं यहाँ पर मैंने मूंफली को यह पूरी देखे मैं डाल लिया है और इसे लगभग एक से दो मिनट तक गरम कर लूँगी ताकि इसके चिलके आसानी से निकल जाएं तो देखे इस तरह से मैंने इसे 1-1.5 मिनट जरम किया है और नॉर्मल रूम टेपरेचर पर जैसे ही आया और हातों से रगड की मैंने इसके चिलके हटा दिये हैं अभी क्या करेंगे जो नॉर्मल हमारी च्छनी होती है जो हम तलने के लिए यूज़ करते हैं उसके उपर हम ये सारा जो मुंफली है उसे डाल देंगे चिलकों के साथ और अब देखेगा कमाल अभी क्या करेंगे जिसे आटा चानते हैं न से मूसी स्टाइल से इसको चानने की कोशिश करेंगे और देखेंगे आपकी सारा इसका जो उपर की layer वाला कच्रा है सब नीचे आजाएगा और बस चनी में रह जाएगी तो क्या मुंफली और बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है इस प्रोसेस है बहुत आसानी से देखे मुंफली के सारे चिलके अलग कर सकते हैं और आपको मिल जाएगी बिल्कुल साफ सुधरी मूमफली तो देखे मैंने भी यही प्रोसेस अप्लाइ करके सारा ही पीनट को क्लीन कर लिया है साफ कर लिया है और मेरे पास पूरा वन एन हाफ का पीनट बनके रेडी है बिल्कुल साफ अभी क्या करेंगे एक ग्राइंडिंग जार लेंगे छोटा सा जिसमें बहुत अच्छे से पीश जाएगा और मैंने उसमें मूमफली को देखे ट्रांसफर कर लिया है और अब हमें इसे पीशना है तो रुक रुक के ऑन ओफ लगबख एक से देर मेंट मैंने देखे मिक्सी चलाई है और इस तरह से पूरी पीनट देखे पिस गई है और क्योंकि इसमें oil होता है, moon free में अच्छा खासा oil होता है, तो देखे कैसा, थोड़ा सा इसमें moisture है, आपस में बंध रही है, अभी क्या करेंगे दोस्तों, इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा घी, आप यहाँ बटर का इस्तमाल भी कर सकते हैं, पर क्योंकि यह घर में बना moon free, आपस में बहुत अच्छे से bend हो गये हैं, मिल गये हैं बहुत अच्छे से, तो अब क्योंकि हम क्या करें हैं, हमें तो इसमें थोड़ा सा sweetness देनी है, क्योंकि बच्चों कले बना रहे हैं तो यहाँ मैं sugar powder add कर रही हूँ, sugar powder आप अपने according कम या जादा कर सकते हैं, इस तरह से हमारा यहाँ पर peanut butter बन के तयार है, sugar की quantity अगर आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं, एक या दो चम्मच अगर आप extra डालेंगे तो बहुत सही रहेगा, मैंने यहाँ पर sugar की quantity थोड़ी सी कम रखी है, तो देखिए इस तरह से हमारा यहाँ पर peanut butter बिल्कुल बन के ready है अब क्यूंकि हम यहाँ पर chocolate बाला peanut butter बना रहे हैं, चौको peanut butter बना रहे हैं, तो मैं यहाँ पर डाल रहे हूँ cocoa powder, तो यहाँ पर मैं तीन चम्मच cocoa powder डाल रही हूँ, जिस चम्मच से मैंने sugar ना पी थी, उसी चम्मच से मैंने यहाँ पर sugar powder को भी measure किया है, अगर आप chocolate की quantity थोड़ा कम रखना चाहते हैं, तो आप 2 चम्मच रख सकते हैं, अब ही देखें, दुबारा से मैं इसमें घी डाल रही हूँ, जिससे मै पहले गी हम पत्ता है, उसी चम्मच से मैंने चम्मच हम गी और डाल दिया और एक मिनट का इसे फिर से ग्राइन के लिया है, और पीस या bread दीजे और उसमें इसको spread करके बच्चों को दे दीजे health का health और taste का taste इतना पसंद आता है बच्चों को ये chocolate peanut butter की वो मांग मांग के खाते हैं और जब आप बजार से लेने जाते हैं तो अच्छी खासी आपको इसकी कीमत देनी पड़ती है और घर में आपने कितनी आसानी से बिलकुल कुछ मिंटो की तयारी के साथ इतनी जल्दी इतना शांदा peanut butter बना लिया तो दोस्तो दो variation है अगर आप chocolate यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप peanut butter बना सकते हैं और अगर आप cocoa powder एविलेवल है तो आप cocoa peanut butter भी बना सकते हैं रेसिपी ट्राय कीजेगा मुझे comment box में लिखके जरूर बताएगा कि ये simple आसान peanut butter की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे आपके comment का इंतिजार रहेगा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है कोई बात नहीं आप चैनल सब्सक्राइब किया दीजे ताकि आपको ऐसे ही अच्छे वीडियो देखने को मिलते रहें